सूरत क्राइम ब्रांच ने वाहनों में चोरी करने वाली आंदर प्रदेश की आंतर राजियर नेलोर गेंग को पकड़ लिया है और बड़ी सफलता हासिल की है गेंग के छे लोगों को गिरफ में लेकर पुलिस ने सूरत समेच प्रदेश में हुई 63 वारदातों की गुत्ती सुल जाली है ये गेंग गिलोई से कारों का शीशा वो मौपेड की डिक्की तोड़ कर नगत वो कीमती सामान चुराती थी इस गेंग ने आंदर प्रदेश और म प्रदाते लंबे समय से बड़ी रही थी इन बड़ती चोरियों की गटनाओं को ध्यान में रखते हुए क्राइम ब्रांच ने अपने नेटवर्क को सक्रिय किया इसी बीच मिली गूप सूचना के आधार पर पुलिस ने मोटा वराचा क्रिशना टाउन सिप चार रस्ता प काला है अधरबाद के मूल चिकड़ पली गाओं के और फिलहाल महाराश्ट के पर भड़ी में रहने वाले दावीद बोनला तेलंगाना के संगारेड़ी जिले में रहने वाले रमेज थालला नेलूर जिले के रहने वाले राजू नर्बाइना और नेलोर जिले के वसंत्राव गुडेती को गिरफतार किया है आरोपियों के पास से 3.30 लाख नगत रुपे और 3 बाइक दो गुलेल साथ मॉबाइल फोन पूलिस ने जब्त किये हैं गीत बाटिया के साथ परविन पठान की रिपोर्ट समाचार इंडिया नियूस सूरत आरोपियों की दरपकट की है जिनमें से ये जो गैंक पुरी है उन्होंने अलग-अलग एरिया के अंदर जाके फोरविलर कार को गिलोल से एक काच के उपर पत्तर से वार करने के बाद काच तोड़ने के बाद चोरिया की है और इसके साथ जो टूविलर होते है उसकी जो डिक प्राइम ब्रांच ने आज 6 लोगों की धरपकड की है, उनके कब्जे में से 3,30,000 रूपया कैश और चोरी करने के जो सामगरी थी उसको बरामत किया है, इनका मोडस ओपरेंड यह रहता था कि वो आंदरप्रदेश और तेलंगाना से ट्रेन से आते थे और जहां पर पार्क क कार हो या मोटर साइकल हो या मोपेड हो उसकी गिलोल से काज तोड़ने के बाद या डिकी तोड़ने के बाद उसके अंदर से चोरी करते थे, यह जब मोटर साइकल पर घुमते थे